हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? मैं anuj kumar singh बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका शिक्षा धाम में। bcom प्रोग्राम का सभी बच्चों का रिजल्ट आ चुका है और लगभग लगभग बहुत सारे बच्चे फर्स्ट डिवीजन से पास आउट हुए हैं। जितने भी बच्चे मेरे पास पढ़ रहे थे तो वो सभी फर्स्ट डिवीजन से ही पास आउट हुए हैं, जो मेरे पास रिजल्ट का सारा का सारा डेटा आया है। और काफी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे अब जो कि अब टेंशन में आ जाएंगे कि सर अब after graduation हम क्या करें। तो इसी के सीरीज में मैंने पहले बताया कि ए सी सी ए आप चूज कर सकते हो और आज मैं बताने वाला हूं ca. ए सी सी ए वाली वीडियो देखने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रहा हूं और आई बटन पे भी लिंक दे रहा हूं। आज मैं ca के बारे में कंप्लीट जानकारी बताऊंगा। देखो, करना या ना करना वो बाद का मैटर है, पहले आपको पूरी डेप्थ नॉलेज दूंगा chartered accountant के बारे में कि किस तरीके से ca की जर्नी है और कितना टाइम लगेगा और कैसे लगेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम ऑल अबाउट ca. आज हम इस वीडियो में क्या डिस्कस करेंगे ca के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे कि भैया आप chartered accountant कैसे बनोगे, क्या क्या सब्जेक्ट्स होंगे ca course के अंदर, और फिर हम देखेंगे सब्जेक्ट्स के बाद कितनी कितनी सैलरी मिल सकती है आफ्टर क्लियर ca. तो मैं सिंपल सी चीजें अगर आपको बताऊं तो ca के अंदर अगर देखा जाए तो आप ध्यान से सुनिएगा, मैं पूरी जानकारी दे दूंगा। जो chartered accountant है that is हमारा ca. ca को तीन लेवल पे बांटा गया है, थ्री लेवल पे, आप समझिएगा बात को, ठीक है। लंबी वीडियो होती है मेरी, I know, लेकिन अब क्लिक डिटेल जानकारी के लिए दिक्कत नहीं पड़ता है। एक है हमारा ca foundation और इसके बाद आपका आता है ca inter और इसके बाद आता है हमारा ca फाइनल। तो यानी तीन कैटेगराइज स्टेजेस में बांट दिया गया है ca को। सर हम bcom कर रखे हैं, हमें कुछ बेनिफिट मिलेगा? बिल्कुल, bcom वाले बच्चों को हर जगह बेनिफिट मिलेगा। ca foundation करने के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, आपको ट्वेल्थ पास होना है और जैसे ही ट्वेल्थ पास होते हो उसके फोर मंथ के बाद आप एग्जाम दे सकते हो, ca foundation की बात करें तो। और मैं ये समझता हूं कि इस यहाँ पे बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जो ट्वेल्थ पास वाले देख रहे हैं, तो मैं उनकी भी सारी जानकारी दूंगा और मेजोरिटी ऑफ bcom ग्रेजुएट है, मैं उनके लिए भी बताऊंगा। लेकिन अगर आप bcom हो जाते हो तो आपके लिए ये वाली क्राइटेरिया नहीं करनी, आपको ये पेपर एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है, पूरे चार पेपर आपको नहीं देने अगर आपने ग्रेजुएट हो गए bcom.
फिर आपको ca inter देना है और सीए फाइनल। अब ca inter के अंदर ना ग्रुप्स हैं, मैं एग्जाम की भी बात करूंगा, पहले ग्रुप्स। इसके अंदर ग्रुप वन है एंड ग्रुप टू है, इसके अंदर थ्री एग्जाम है और इसके अंदर भी थ्री एग्जाम है। यहां पे आपके चार एग्जाम होते हैं, that is आपका एक अकाउंट्स है, एक लॉ है और एक मैथ्स है और एक इकोनॉमिक्स है। ये चार पेपर होते हैं। यहां पे तीन एग्जाम, तीन एग्जाम, कौन कौन से एग्जाम है मैं सारी डिटेल दे दूंगा, मैंने लिखा हुआ है। यहां पे भी सिक्स एग्जाम होंगे, इसके अंदर भी ग्रुप वन है एंड ग्रुप टू है। इसके साथ साथ जब आप ये पेपर पास कर लेते हैं तो यहां से यहां पहुंचने के लिए आपको बीच में टू पॉइंट फाइव ईयर की ट्रेनिंग है, आपकी ट्रेनिंग है। यानी आपने ये एग्जाम क्लियर किया, आप bcom कर रखा है अगर आपने, तो आपको सीधा ये एग्जाम देना है और इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद आप फाइनल नहीं दोगे, आपको ढाई साल पहले इंतजार करना पड़ेगा, ट्रेनिंग करनी पड़ेगी किसी chartered accountant के अंदर, जिसको बोलते हैं हम आर्टिकलशिप करना, फिर जाके आप सीए फाइनल का एग्जाम दे सकते हो। हाँ, दो साल बाद भी दे सकते हो आप। और फाउंडेशन के अंदर आप जब ये क्लियर करोगे तो इसके बाद फिर आप यहां एडमिशन लोगे, फिर यहां। तो जो ग्रेजुएट है वो तो डायरेक्ट यहीं पे एडमिशन लेंगे। सर दोनों के डिग्री में कोई फर्क होगा कि कोई फर्क नहीं होगा? आपका सीए मीन सीए होता है, चाहे आपने फाउंडेशन, कुछ को लगेगा कि फाउंडेशन करेंगे तो शायद ज्यादा मार्केट में वैल्यू होगा, तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। तो आइए चलिए हम पहले फाउंडेशन में किस तरीके से होगा मैं उसकी बात कर लूं। ये हमारा फाउंडेशन है। अगर जो बच्चा फाउंडेशन में होता है तो पेपर वन है प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिस अकाउंटिंग है, बिजनेस लॉ है, बिजनेस आपका रिपोर्टिंग है, मतलब लॉ से रिलेटेड सारी चीजें हैं यहाँ पे। पेपर नंबर थ्री है बिजनेस मैथमेटिक्स और रीजनिंग स्टैट्स वगैरह भी आ जाता है। इसके बाद बिजनेस इकोनॉमिक्स और बिजनेस कमर्शियल नॉलेज आ जाता है। ये पेपर हमारा एम सी क्यू बेस्ड होता है, ये एग्जाम होता है एम सी क्यू बेस्ड। और ये एग्जाम पहले साल में दो बार हुआ करता था, अब साल में तीन बार कर दिया गया है। तो जो बच्चा ट्वेल्थ पास करके है तो साल में तीन बार उनको मौका मिलता है ये एग्जाम देने का। सर एक होता है हमारा जून या मई जून कह लो, सॉरी मई जून में तो फाइनल का होता है, एक हो गया, हाँ ठीक है, एक है मई जून या जून ही हो गया हमारा, तो एक होता है सितंबर और एक होता है जनवरी। कुछ ये ड्यूरेशन है, इस टाइम पे आपके पेपर होंगे। कहता है each subject carry hundred marks, सभी सब्जेक्ट्स जितने चारों हैं इसमें सौ नंबर का होगा। अगर आपको एक पेपर में पास होना है तो आपको चालीस नंबर चाहिए और एग्रीगेट मिला के आपको फिफ्टी परसेंट। मान लो आपके इसमें चालीस आ गए और इसमें चालीस हो गए, इसमें चालीस आ गए, इसमें चालीस हो गए, पास तो हो गए, लेकिन आप क्लियर नहीं माने जाओगे क्योंकि सभी को जोड़ के आपको पचास परसेंट यानी चार सौ में से दो सौ नंबर चाहिए। अभी तो आपके एक सौ साठ ही बने, तो उस सिचुएशन में मान लेते हैं यहाँ पे आपके अस्सी आ गए और यहाँ पे मान लेते हैं साठ आ गए, तो आपके अब जाके आठ और छह चौदह और आठ आपके यहाँ पे देखा जाए तो आप अब पास माने जाओगे। ठीक है, समझ में आया एग्रीगेट। तो ये बेसिकली ट्वेल्थ ट्वेल्थ पास करने के ठीक चार महीने बाद आप कर सकते हो। तो जो बच्चा सेमेस्टर वन में है, जो बच्चा सेमेस्टर टू में है, थ्री में है, फोर में है, जे है, जो भी है, मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि प्लीज वेट थोड़ा सा। आप graduation के बाद करते हैं तो आप मैच्योर्ड भी होंगे और ज्यादा आप बेनिफिट भी उठा पाएंगे। नहीं तो फिर होता क्या है मेनली कि स्टूडेंट परेशान रहता है कि भैया कैसे करना है, नहीं करना है, सारी चीजों को लेके काफी परेशान रहता है। बीच में bcom के पेपर आपके क्लैश हो जाते हैं और स्टूडेंट ना तो bcom अच्छे से कर पाता नहीं। सारे सब्जेक्ट्स भी दिखाऊंगा तो आप हैरान हो जाओगे कि सर ये तो bcom से मिलता जुलता भी काफी सब्जेक्ट है, तो bcom के बाद काफी हेल्प मिलती है आपको। इसके बाद अब मैंने कहा कि भैया आप फाउंडेशन नहीं दे सकते, आप ग्रेजुएट हो तो आपको डायरेक्ट एंट्री रूट मिलता है, कहा जाता है direct entry route. Direct entry मतलब सीधा एडमिशन। तो डायरेक्ट एंट्री रूट में आपको पचपन परसेंट एग्रीगेट चाहिए कॉमर्स स्टूडेंट के लिए, और दूसरे कोई स्टूडेंट है तो उसको साठ परसेंट चाहिए। अगर आपने graduation या पोस्ट graduation जो भी दूसरे जैसे आर्ट्स और साइंस वालों के लिए बोला भैया तुम्हें साठ परसेंट लाना पड़ेगा क्योंकि तुम कॉमर्स स्ट्रीम के नहीं हो, बाकी के लिए पचास परसेंट बोला गया। मैं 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 समझता हूं ये चीजें नहीं होनी चाहिए भैया, ग्रेजुएट हो तो आपको पचास परसेंट होना चाहिए। जिसको कुएं में कूदने का शौक है कूद जाओ भाई, क्योंकि कॉमर्स वाले बच्चों के लिए मुश्किल हो जाता है। सीए आर्ट्स वाले बच्चे अगर उसके अंदर कूद गए तो उसका क्या हाल होगा, डूबना है तो डूबने दो, चॉइस दे दो, लेकिन भाई पचास पचपन या तो दोनों के लिए साठ करो या दोनों के लिए पचपन। और अभी के टाइम पे मैं मान के चल रहा हूं कि नब्बे परसेंट बच्चों के पचपन तो आ ही गए होंगे बहुत सारे बच्चों के, तो वो इजीली इसको चाहते हैं करना तो कर सकते हैं। सर इसके बाद graduation के बाद सीधा एंटर आप लोगे कहां पे, इंटर में, और जैसे ही आप ca inter के अंदर जाओगे आपके सामने ये एग्जाम आ जाएंगे और इस एग्जाम को आपको देना पड़ेगा। सर कौन कौन से एग्जाम आ जाएंगे आपके पास, एक आ जाएगा ग्रुप वन और एक आ जाएगा ग्रुप टू। इसमें जो आपके एग्जाम होंगे वो सब्जेक्टिव एग्जाम होंगे, डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होंगे और एम सी क्यू भी होंगे। थर्टी मार्क्स के एम सी क्यू और बाकी आपके सत्तर नंबर के सब्जेक्टिव। सर पहले ग्रुप में आपको एडवांस अकाउंट पढ़ना पड़ेगा। ये एडवांस अकाउंट मैं थोड़ा आइडिया दे दूं कौन सा है, सेमेस्टर वन, सेमेस्टर वन का थोड़ा सा अकाउंट्स हो गया और थोड़ा सा अकाउंट्स हो गया सेमेस्टर टू का। मैं हिंट दे रहा हूं, अब कोई बच्चा कहेगा सर ये क्या बकवास वाली बातें हो रही है, इतने ये तो है नहीं। इन दोनों को मिला के ही एडवांस अकाउंट बनता है आपका, कॉर्पोरेट अकाउंट और ये। हाँ थोड़े बहुत चैप्टर और ज्यादा होंगे और डेप्थ में होगा जरूर, लेकिन ये दो सेमेस्टर करने के बाद ये अकाउंट्स की आपको नॉलेज हो जाती है कि हाँ भाई ये ये चीजें देखी है। अगर मैं कहूँ आप अगर शेयर कैपिटल की बात करूं तो आपको आता है, अगर मैं कहूं अभी अमेलगमेशन या रिकंस्ट्रक्शन की बात तो पता है, तो वो भी यहाँ पे है। तो मतलब आप ऐसे नहीं होगा कि यार न्यू सब्जेक्ट आ गया आपके लिए, एकदम न्यू सब्जेक्ट।
अगर हम कॉर्पोरेट लॉ की बात करें एंड अदर लॉ की, तो हाँ सेमेस्टर नंबर आपने जो टू में कंपनी लॉ पढ़ा है उसी को that is corporate बोल देते हैं। और अदर लॉ के अंदर इसके अलावा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया, छोटे छोटे से और भी काफी सारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का खैर फाउंडेशन में है, और कुछ लॉ इसके अंदर मिला दिए गए हैं। सौ सौ नंबर के पेपर होंगे। तीसरा पेपर होगा टैक्सेशन, सेमेस्टर पांच वाले समझ लो आप टैक्स पढ़ोगे बिल्कुल एग्जैक्ट टैक्स होगा, थोड़े से बस एडवांस होते हैं। तीसरा होता है हमारा टैक्सेशन, जो होता है इनकम टैक्स लॉ और जी एस टी, दोनों को मिला के एक पेपर बनाया जाता है, जो कि हम bcom में सेमेस्टर पांच और सेमेस्टर छह में पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ही पेपर बनाया जाता है। सौ नंबर का पेपर है, पचास और पचास का। तो पहले ग्रुप के अंदर आपके तीन पेपर हो गए, that is total तीन सौ में से, और आपको पास होने के लिए डेढ़ सौ नंबर लाने होंगे। अगर किसी भी एग्जाम में आपके साठ नंबर आ जाते हैं तो वो पेपर आपको दोबारा नहीं देना, एग्जेम्प्ट बोला जाता है उसको, एग्जेम्प्ट हो गया, एग्जेम्पशन। तो आपको वो एग्जाम नहीं देना। आगे चल के वो आपको, जैसे मान लेते हैं इस बार मेरे अकाउंट्स में साठ आ गया और कोई बच्चा किसी कारणवश रह गया, तो बाकी अब आगे आपको दो ही पेपर देना है, लॉ और इनकम टैक्स का, उसमें एग्जेम्पशन आ जाती है। अदरवाइज अगर साठ से कम नंबर आएंगे, अगर एक भी पेपर में आप नहीं हो पाते या एग्रीगेट पचास परसेंट नहीं बनता, एग्रीगेट पचास मतलब तीनों को जोड़ के डेढ़ सौ नहीं बन रहा है, तो सारे के सारे पेपर दोबारा देने होंगे। और साल में तीन बार पेपर होंगे आपके, जैसे कि फाउंडेशन है ये भी साल में तीन बार एग्जाम होगा। देखो अगर आप सच्चे मन से सीए टफ है, सीए मुश्किल होता है, सीए करने में प्रॉब्लम होती है, बड़ी सारी चीजें हैं, तो मैं एक बात बताऊं तो कोई भी काम दुनिया में आसान नहीं है। आपने bcom किया, क्या bcom आसान था? आप खुद अपने मन से पूछो, क्या bcom आपने ऐसे मतलब बिना पढ़े किया? पढ़ा तो ना, बट वो है कि भैया आपने बहुत सारी गलतियां की और अब अगर आपसे दोबारा bcom करने को लिए बोला जाए तो वो गलती नहीं करोगे। तो प्लीज आप कमेंट में जरूर लिखिएगा कि भाई जो आपके जूनियर स्टूडेंट आएंगे तो ये ये गलती ना करें, लेट से स्टडी स्टार्ट करना, पेपर में सोचेंगे अगली बार दे देंगे, पेपर एक्यूमुलेट कर लेना, तो ये गलती बिल्कुल भी ना करें, उनको जरूर बताइएगा। ग्रुप टू में आ जाता है cost and management account. Cost and management account आप सेमेस्टर नंबर फोर में और फाइव में पढ़ लेते हो। ये कॉस्ट जो वो कॉस्ट पढ़ा था वही और सेमेस्टर फाइव में जो पढ़ा था वही, बस क्वेश्चन का लेवल टफ हो जाना है, बाकी फंडामेंटल्स वही रहने हैं, वही आपका कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, वही आपका प्रोसेस अकाउंट, वही आपका कॉस्ट शीट होने वाला है, वही स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, वही मार्जिनल कॉस्टिंग, सारी चीजें वही रहने वाला है। ऑडिट एंड एश्योरेंस ये न्यू है, लेकिन हाँ कुछ बच्चों ने सेमेस्टर नंबर सिक्स के अंदर थोड़ा बहुत हिंट लिया था bcom ऑनर्स में, प्रोग्राम में तो था नहीं। Audit and assurance, audit and assurance क्या होता है? किसी वर्क को चेक करने के लिए। तो प्रोग्राम वाले बच्चे तो बिल्कुल न्यू होंगे उसके लिए, और ऑनर्स वाले बच्चों के लिए ये न्यू नहीं होगा। तो देखा जाए तो सारे सब्जेक्ट आपका ऐसा नहीं है कोई ऐसा सब्जेक्ट हो जिसके अंदर आपको लगे ये कैसे पढ़ेंगे। bcom के अंदर तो भैया ऐसे वाहियात वाहियात सब्जेक्ट दे रखे हैं ना जो बच्चों को पता ही नहीं है, भारतीय नृत्यम ये वो फलना, जिसका लाइफ में काम ही नहीं यार, पता नहीं क्यों दे रहे हैं। बेटर है कि आप यही सारे सब्जेक्ट्स को ऐसे कर देना, टफ कर देना, पार्ट में बांट के पांच पांच चैप्टर पढ़ा दें और उसको अच्छे से टफ कर दे, ताकि बच्चा सीए में जाए तो सीए के ऐसा ना हो कि भाई कोई कोर्स करने के लिए अपने bcom पंद्रह साल पढ़ने के बाद भी आपको कोचिंग की जरूरत पड़ जाती है, ऐसा मतलब करिकुलम बनाया हुआ है। अगला पेपर नंबर छह होता है जिसको दो पेपर जोड़ के बनाया गया, एफ एम फाइनेंशियल मैनेजमेंट, जो कि आपने सेमेस्टर नंबर कुछ बच्चों थ्री में पढ़ रहे हैं और कुछ ने पांच में पढ़ लिया होगा, और एक स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, हाँ ये बिल्कुल आपके लिए बिजनेस स्टडी है और न्यू सब्जेक्ट्स मैं कह सकता हूं। ये पूरे छह पेपर होते हैं। आप चाहें तो तीन पेपर एक बार और तीन पेपर एक बार दे सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं तो छह के छह एग्जाम भी एक बार दे सकते हैं, डिपेंड ऑन you कि आपकी तैयारी कैसे है। सभी पेपर के अंदर अगर देखा जाए तो आपको पास होने के लिए कितने तीन सौ, पूरे पेपर छह सौ नंबर के हैं, छह सौ में से आपको तीन सौ नंबर लाने ही लाने होंगे। तो सारी कहानी मिला के मैंने आपको बताया कि ये हमारा है CA inter का, CA inter का हमारा कोर्स। जैसे ही आप पेपर पास कर लेते हैं, इसके बाद आपके कुछ कंप्यूटर से रिलेटेड तीन दो दो ढाई महीने की ट्रेनिंग होती है जिसे करना है, जिसे हम समय समय पे बदल दिया जाता है, I T training भी कह दिया जाता है, वर्ड चेंज कर दिया जाता है, मतलब थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज दी जाती है। लेकिन मच वहां से एक्सपेक्टेड मत करो कि जो ट्रेनिंग दी जाएगी वो, हाँ सर इसमें कितना पैसा लगेगा आपको, इस वाले पेपर को देने में आपको लगभग लगभग बीस हजार रुपए की टोटल फीस जाती है जो सीए इंस्टीट्यूट को जाती है। अगर आप सब्जेक्ट वाइज कोचिंग पढ़ना चाहते हैं और अच्छे टीचर से पढ़ना चाहते हैं तो मिनिमम आप मान लीजिए एक सब्जेक्ट के दस हजार रुपए फीस, आठ से दस हजार रुपए। तो अगर आठ पेपर है तो पचास से साठ हजार रुपए आराम से, आप छह पेपर है तो आपके पचास से साठ हजार इंटर को क्लियर करने में लग जाएंगे। लेकिन भैया आपको इसको पढ़ने के लिए ना कम से कम आपको पूरे आठ महीने की तैयारी करनी पड़ेगी छह पेपर में, और दिन रात मिलके पढ़ो, लग के पढ़ोगे तो हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं, अगर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारा सीए इंटरमीडिएट का जैसे सितंबर कैसे कैसे एग्जाम होता है, देखो इसमें सत्तर नंबर और तीस नंबर ये कुछ कैटेगरी कर रखा है। तो ये छह के छह पेपर में इस तरीके से हमारे मार्क्स डिवाइडेड है। पेपर नंबर छह में देखोगे क्योंकि दो पार्ट में डिवाइडेड है तो पंद्रह पंद्रह नंबर का इस तरीके से कर दिया गया है। तो ये हमारा पेपर का पैटर्न है। पचास परसेंट एग्रीगेट होना जरूरी है, एक पेपर में साठ लाओगे तो आगे नहीं देना है, एग्जेम्पशन मिल जाती है। चलिए सर, इसके बाद फाइनल के लिए एलिजिबिलिटी के लिए क्या करना होगा? सिंपल सी बात है, आपको ढाई साल की एक ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। उसके साथ साथ कुछ आर्टिकलशिप, जिसको हम क्या बोलते हैं, आर्टिकलशिप बोलते हैं, किसी chartered accountant के अंडर आपको जाके वर्क करना पड़ेगा और इजीली मिल जाता है। ऐसा आप कभी भी मत सोचिएगा कि कहाँ मिलेगा, नहीं मिलेगा, कैसे करेंगे, नहीं मिलता तो डेफिनेटली जिन बच्चों को नहीं मिल रहा, मेरे से अगर आप अप्रोच करते हैं, नंबर गिवन है, तो डेफिनेटली अगर मैं जितने भी मेरे लिंक में chartered accountant है उनसे मैं बोलूंगा तो कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा। तो बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं कि मिलेगा नहीं मिलेगा, इजीली मिल जाता है। हाँ, स्टाइफन कम होता है, सीए ढूंढते भी है ऐसे व्यक्ति मिले जिसको कम पेमेंट करना पड़े और काम भी सिखा दें, तो इस तरीके से रहता है।
सीए फाइनल में भी आपके छह पेपर कर दिए गए, पहले आठ थे अब छह पेपर कर दिए गए। जैसे ढाई साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करोगे आपको छह पेपर देना पड़ेगा। पेपर वन है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, ये आपको पहले से कहीं ना कहीं ये सारे के सारे हमारे स्टैंडर्ड्स है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कह सकते हो, ये पूरा का पूरा है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट है तो ये भी है। हाँ, bcom के भी कुछ जो आप इंटर में पढ़ोगे तो ऐसा नहीं कि इंटर वाले सब्जेक्ट्स आएंगे नहीं, एफ एम कहीं ना कहीं तो टच रहेगा ही उसका। इसके बाद advance audit assurance and professional ethics आ गए, तो ये तीन पेपर हो गए ग्रुप वन के अंदर। बाकी डायरेक्ट टैक्सेशन यानी इनकम टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्सेशन, और इसके अंदर ये एक पेपर है, ये सॉरी दो पेपर है ये। जैसे कि इंटर के अंदर ना जी एस टी और इनकम टैक्स एक ही बना रखा था, लेकिन फाइनल में और इनकम टैक्स डिटेल में पढ़ाते हैं तो इनकम टैक्स को अलग सब्जेक्ट कर दिया गया, जी एस टी को अलग कर दिया गया। और साथ के साथ एक ये new subject integrated business solution, ये optional multi disciplinary case study है, इसमें आप ले सकते हो, मान लेते हैं अपने हिसाब से सब्जेक्ट, जैसे कि बहुत सारे इंटरनेशनल टैक्सेशन ले लेते हैं या फिर फॉरेन ट्रेड ले लेते हैं, फॉरेन एक्सचेंज, काफी सारे सब्जेक्ट्स है, उसमें से कोई एक चुन लो। यहां अगेन वही क्राइटेरिया है कि आपके छह सौ नंबर का पेपर होगा और आपको पास होने के लिए कम से कम तीन सौ नंबर लाना पड़ेगा। हर एक सब्जेक्ट में पासिंग के लिए चालीस नंबर होना चाहिए, लेकिन एग्रीगेट सबको जोड़ के पचास होना चाहिए तभी पास होगे। जिस पेपर में साठ से ऊपर होंगे वो एग्जेम्पशन यहां पे भी आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप ये एग्जाम क्लियर कर लेते हो आप chartered accountant बन जाते हो। इसके बाद आपको मेंबरशिप के लिए अप्लाई करना होता है और मेंबर जैसे ही बनते हो आप chartered accountant का, उसके हिसाब से फिर आप जॉब ढूंढने लग जाते हो। जॉब में क्या क्या आपको मिल सकता है, कैसे कैसे रहेगा वो चीजें। अब यहां पे जॉब की बात करें तो आप इंटरनल ऑडिटर बन सकते हो, यानी ऑडिट पढ़ा है तो ऑडिटर होगा। वहां पे ये सारे वर्क आपको स्किल रिक्वायरमेंट होगा। और एवरेज सैलरी मैं बता रहा हूं यहां पे क्या है, छह लाख रुपए से लेके आठ लाख रुपए तक आपको मिल जाएगा। देखो अब सैलरी की मैं बात करूं तो सैलरी जो है ये पूरे साल का है और सैलरी डिपेंड करता है कि आपने सीए को कैसे पास आउट किया है। अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हो जाते हो, एक ही बार में सारा क्लियर कर लेते हो तो सैलरी ज्यादा मिलेगी आपकी, बहुत अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, रैंक आ जाता है, तब भी आपको सैलरी ज्यादा मिलेगा, और अदरवाइज आपको सैलरी थोड़ा सा कम रहेगा उनके कंपेरेटिवली। आप टैक्स ऑडिट कर सकते हो जहां पे आपको पांच से लेके आठ, मान के चलो आठ लाख, आठ लाख रुपए आपको सैलरी मिनिमम तो आ, मतलब छह से आठ लाख तो आपको नियर बाय कहीं भी मिल जाएगा। वही गुड़गांव नोएडा थोड़ी दूर जाओगे जहां पे एम्प्लॉय की शॉर्टेज होती है, वहां पे दस लाख भी आपको आराम से साल का मिल जाएगा। ये पहले दो साल रहने वाले हैं, दो साल आपका स्ट्रगल रहेगा सीए बनने के बाद। ऐसा मत सोचना सीए बनते ही आपको लोग ढूंढेंगे भाई आजा आजा मेरे पास नौकरी खाली है, नहीं, आपका दो साल पूरा करियर में स्ट्रगल रहेगा। जो बच्चे सीए बन गए होंगे वो जरूर कमेंट में लिखे कि भैया ऐसा है भी या नहीं, या फिर मैं ऐसा ही बोल रहा हूं। तो टू ईयर आपका लाइफ में स्ट्रगल रहेगा। तो जैसे एक कंपनी में सेटल हो जाते हो उसके बाद फिर क्योंकि आपके ना एक्सपेक्टेशन हायर हो जाता है इसके अंदर कि हम भाई सीए बन गए तो हम बीस लाख लेंगे। नहीं, दो साल के बाद फिर आपके जो एक सीए बनने के बाद एक हमारे हाइप क्रिएट होता है मन के अंदर, वो थोड़ा ठीक हो जाता है। उसके बाद फिर हाँ दस बारह पंद्रह अठारह लाख रुपए, बीस लाख रुपए, जैसे जैसे आप बढ़ते जाओगे आपकी सैलरी होती जाएगी। बैंकिंग इंश्योरेंस कंपनी में करते हो तो ये टू लाख तो है ही नहीं किसी की, तो ये बैंकिंग इंश्योरेंस कंपनी में, टेक्नोलॉजी अकाउंटेंट्स में यहां यहां जॉब मिल सकती है और हर किसी के अंदर छह से आठ लाख का होगा। आप फॉरेंसिक ऑडिट में कर सकते हो और ये सारे के सारे सिविल सर्विस कर सकते हो, आप कंसल्टेंसी में जा सकते हो, बैंकिंग में जा सकते हो। वैसे कोर काम क्या है सर? डीए डिग्री की वैल्यू है। आप एक अकाउंटेंट हो और वो आपकी सैलरी बीस हजार है और वही अकाउंटिंग सेम सीए करेगा तो उसकी सैलरी साठ हजार है, तो डिग्री की वैल्यू है। मैं तो सीधी बात जानता हूं। नॉलेज में भी फर्क होता है क्योंकि सीए ने इतनी पढ़ाई करी है उसके बाद बनता है, लेकिन वर्किंग स्पेस पे सेम चीजें कर रहे हैं तो डिग्री बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो सर फाइनली अब हमें बताओ दो कि हमें करना चाहिए ये सारी सैलरी। देखो डिपेंड्स ऑन स्किल रिक्वायरमेंट पे है, अथॉरिटी हाँ नौ लाख भी है, दस लाख भी है, ग्यारह लाख भी है सैलरी। तो फाइनली सर आप मुझे ये बताइए क्या हम सीए चूज कर सकते हैं? डिपेंड ऑन के आपका इंटरेस्ट। अगर आपको अकाउंट्स में बहुत ज्यादा मजा आता है या फिर आपको स्टडी, एक होता है ना कि हमें पढ़ाई से भागना है और बस हमारा सीए बन जाए और नौकरी ले ले, बस सीए बन के जॉब, सीए बनते ही नौकरी ले ले, बस उसके बाद तो पढ़ना ही नहीं है, तो आपके लिए बहुत सीए बना ही नहीं है। सीए उस स्टूडेंट के लिए है जो कि पढ़ रहे थे और bcom भी अच्छे से पढ़ रहे थे और मन के अंदर जिज्ञासा है यार कुछ पढ़ के तभी अचीवमेंट मिलेंगे और अपने आप को मानेंगे कि भैया पढ़ने के बाद ही कुछ मिल सकता है, अदरवाइज ऐसे तो नहीं मिलेगा फोकट में कुछ भी। तो आप डेडिकेटली करना चाहते हो तब एंटर करना। टोटल कोर्स के अंदर आपका ca inter में बीस हजार के आसपास खर्चा आ जाएगा, सीए फाइनल में तीस हजार के आसपास। ये सिर्फ सीए की रजिस्ट्रेशन फीस है। इसके अलावा आप अपना बहुत इंपॉर्टेंट टाइम भी इसके अंदर दोगे और साथ के साथ देखा जाए टोटल खर्चे की अगर मैं बात करूं कोचिंग फीस वगैरह लगा के, तो आप मान के चलो आराम से दो लाख प्लस आपके लग जाएंगे। और इसकी सारी की सारी कोचिंग ऑनलाइन मिल जाती है, इजीली अवेलेबल हो जाती है। इसमें बेस्ट बेस्ट टीचर काफी सारे अवेलेबल है। जिस बच्चे को अगर कोई टीचर ढूंढने में दिक्कत हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि इधर उधर भटक जाते हैं, बहुत सारे नए कोचिंग सेंटर खुले हुए हैं और उन्होंने क्या करा जी स्टार्ट कर दिया। जैसे कि आ, मान लो बहुत सारे अपने न्यू अभी जो हाइप क्रिएट कर रहे हैं, I T J E ये वो फलना ढिकना, भैया तुम्हें पढ़ाना है पढ़ाओ ना, जो हो रहा है होने दो, अब तुम उसमें ज्यादा नहीं कर सकते। तो ऐसे ही वो भी अपने पास पढ़ा रहे हैं साइंस लिया है सीए का कोर्स, ऐसा नहीं होता। आपको प्रॉपर डेडिकेट जो कि इसके मंझे हुए खिलाड़ी है वहां से आपको नॉलेज मिल सकता है। अदरवाइज तो आप भैया परेशान हो गए, दो हज़ार तीन हज़ार में भी कराने वाले मिल जाएंगे, लेकिन जेन्युइनली जो टीचर्स हैं मार्केट में अवेलेबल उनसे, क्योंकि मैं भी मैं चाहूं तो मेरे साथ इतने सारे bcom के स्टूडेंट होते हैं, मैं भी बोलूं दो चार सीए जो पढ़ाते हैं जीएसटी ऑडिट पढ़ा है वो भी सीए के, चलिए यार स्टार्ट करते हैं सीए बच्चों से तीन हजार में पढ़ा देंगे चार हजार में, नहीं भाई, यह आपके करियर की बात है। मेरे लिए चार हजार रुपए आपके लिए मान के चलो पूरा करियर के तीन चार साल में खा जाऊं तो वो कहीं से मुझे डाइजेस्ट नहीं होगी ये वाली बात। तो इसलिए भाई मैं तो रिकमेंडेशन कर देता हूं, ये टीचर बेस्ट है, ट्रायल डेमो लीजिए और वहां पढ़िए बस। तो यही था ऑल अबाउट CA. मैं एक बार क्विकली बता देता हूं, CA के तीन स्टेजेस हैं। कौन से स्टेजेस हैं? तीन, एक फाउंडेशन, इंटर और फाइनल। फाउंडेशन में चार पेपर हैं, इंटर के अंदर छह पेपर और फाइनल में छह पेपर। अगर आप bcom ग्रेजुएट हो और पचपन परसेंट लेके आते हो तो फाउंडेशन नहीं देना, सीधा ca inter के अंदर एडमिशन होना है। ca inter के अंदर आपको छह पेपर देना है, सभी पेपर में पचास परसेंट एग्रीगेट लाना जरूरी है। किसी पेपर में अगर साठ मार्क्स आएंगे तो आपका वो पेपर एग्जेम्प्ट हो जाएगा और उसके ढाई साल के ट्रेनिंग के बाद आपको देना है सीए फाइनल। सभी पेपर में आपको पचास परसेंट लाना जरूरी है। पासिंग के लिए चालीस परसेंट है, लेकिन एग्रीगेट कितना होना चाहिए? साठ होना चाहिए। एक बात बताना भूल गया, CA के अंदर तीन आ, दो पेपर ऐसे हैं, दो या तीन पेपर ऐसे आ जाते हैं CA के अंदर जो कि आपको अलग से दोगे तब एग्जाम में बैठ सकते हो, जिसको S S P self module test के नाम से इस बार लॉन्च किया गया। पहले आठ पेपर होते थे। एक कॉस्ट अकाउंटिंग का सीए फाइनल में देना पड़ेगा, उसमें पास होगे, ऑनलाइन एग्जाम होगा तभी पेपर अटेम्प्ट कर पाओगे। दूसरा लॉ, एक लॉ का पेपर है वो, एक और एग्जाम है मल्टी डिसिप्लिनरी के से, उन तीन पेपर के बाद ही आप फाइनल में बैठ सकते हो। तो ये ऑल अबाउट था CA. तो होपफुली आपको पता चला होगा कि सर CA की जर्नी कैसे है, नहीं है। आपको अगर इस वीडियो से वैल्यू मिलती है, समझ में आता है, तो बिल्कुल चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। नहीं आता तो फिर कोई बात ही नहीं है। आपका रिजल्ट आया होगा जिस बच्चों का, वो तो ट्राई कर सकते हैं। सारा प्रोसेस अब मैं किसी दिन ये बता दूंगा कि आपको कैसे, सब कुछ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, एस एस पी पोर्टल है, सेल्फ सर्विस पोर्टल के नाम से, और सब कुछ ऑनलाइन होता है। आपको कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं है, मोबाइल से भी और अपने कंप्यूटर से भी अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। Thank you so much. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में मिलेंगे।